दिल्ली में sheesh mahal के खुलासे के बाद जिस तरीके की तस्वीरें पंजाब से सामने आ रही हैं कि times now navbharat की पत्रकार को जिस तरीके से गिरफ्तार कर लिया गया है, कल रात को उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, वो भी पुरुष अधिकारी यानी कि पुलिस की तरफ से, और वहीं दूसरी तरफ आज चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। और जब कोर्ट ने कहा कि सबूत दिखाइए तो उनके पास सबूत नहीं है। किस तरीके की तानाशाही आज पंजाब में चल रही है?
देखिए, ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। punjab police जिस तरह से काम कर रही है, इसके पहले भी कर चुकी है। तो जिस पत्रकार ने sheesh mahal की स्टोरी ब्रेक की थी और सारा दिखाया इनको, उनको फंसा कर, उनको जानबूझकर इनवाइट भेजा गया कि आप दिल्ली के मुख्यमंत्री वहाँ जा रहे हैं, पंजाब के मुख्यमंत्री का मोहल्ला क्लिनिक का उद्घाटन है तो आप वहाँ आइए। विशेष रूप से उनको बुलाया गया और उनको अच्छे से फंसाया गया है। उनकी गाड़ी से किसी महिला कह रही है कि मुझे टक्कर लगी है, हाथ में चोट लगी है, मेरा मोबाइल टूट के गिर गया है। तो गाड़ी तो ड्राइवर चला रहा था, गाड़ी में कोई और आदमी भी बैठे थे, पत्रकार तो पीछे पैसेंजर की सीट पे बैठी थी। तो पत्रकार ने ऐसा कोई ऑफेंस तो किया नहीं कि आप उनको अरेस्ट कर लें। गाड़ी अगर किसी ड्राइवर ने एक्सीडेंट किया है तो ड्राइवर के ऊपर मुकदमा बनता है। तो इस कहानी को बनाने के लिए, जैसा कि केजरीवाल और आपके लोगों का चरित्र है कि कहीं से भी किसी को फंसाओ, उन्होंने SC ST की धाराएं इसमें लगवा दी हैं ताकि उनको बेल ना मिले। और ये बहुत ही घटिया, बहुत ही गंदी राजनीति है। और ये दिखाई दे रहा है कि केजरीवाल साहब बार-बार क्यों कहते हैं कि दिल्ली पुलिस मुझे दे दो। दिल्ली पुलिस अगर इनको दे दिया गया तो इनका विरोध करने वाले या इनके बारे में इनकी पोल खोलने वाले या जो इनकी गलत हरकतें हैं उसके बारे में जो भी कोई बताएगा उसको वो दिल्ली के दिल्ली में ही परेशान कर देंगे, गिरफ्तार करवा देंगे, पुलिस द्वारा तंग करवा देंगे। इसलिए दिल्ली पुलिस मांग रहे हैं, ये इनकी नीयत और सब दिखाई दे रही है। और जो काम ये दिल्ली में नहीं कर सके वो अपने मुख्यमंत्री द्वारा पंजाब से करवा रहे हैं। सीधी सी बात है कि एक पत्रकार ने पोल खोल की है आपकी, आपका sheesh mahal को दिखाया है, जनता को दिखाया है, आपने किस तरह से जनता को ठगा है, किस तरह से जनता के पैसे को लगाया, लूटा है। तो इस तरह से जो भी पत्रकार ने जो भी चीज़ें लोगों के सामने आई वो सब खुल के सामने चीज़ें आई हैं। और उस पत्रकार पे इतनी घिनौनी हरकत से आप करें, इस तरह से इनको गिरफ्तार करें, इस तरह से फंसाएं और उसको मजबूर कर दें कि नॉन बेलेबल सेक्शन में उसको गिरफ्तार किया गया है ताकि वो जेल से बाहर ना आ पाए और उसको जुडिशियल कस्टडी में डाल दिया गया है। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। इससे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण ये है कि ये वही लोग हैं जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और जो पत्रकारों की निष्पक्षता इसका गाना गाते थे, उसकी डफली बजाते थे। अब वो कोई भी नहीं इनमें से सामने आ रहा है। यही पार्टी है जो ऐसी बातें बोल बोल कर सत्ता में आई है और इन्होंने जाकर एक पत्रकार को जो अपनी ड्यूटी कर रही थी, जिसने की बात सम, सबके सामने लाकर दिखाई है, उसको इस तरह बुरी तरह से फंसाया है और उसको फंसाकर पुलिस पावर्स का मिसयूज़ कर कर ये जेल उसको भिजवाया है, तो ये ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं है। हमारी जो न्यायपालिका है वो बिल्कुल ही इन चीज़ों को देख लेती है, समझ लेती है। जब ऐसा सुनने में आया है कि जब आज जज साहब ने बोला कि आप एफआईआर की कॉपी दो, एफआईआर दिखाओ, तो पुलिस ने एफआईआर भी नहीं दी। चूँकि उनके ऊपर इल्ज़ाम संगीन लगा दिए गए हैं, इसलिए उनको जुडिशल कस्टडी में चौदह तारीख तक भेज दिया गया है। ये कानूनी प्रक्रिया है, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। पुलिस ने जो भी हरकत की है वो सबको पता है कि ये गलत हरकत है, गलत नीयत से की गई है, पुलिस पावर्स का मिसयूज़ करके किया गया है और पत्रकार को डिमोरलाइज करने के लिए या दूसरे पत्रकारों को डराने के लिए किया गया है कि आप लोग ऐसा ना करेंगे तो आपके साथ भी यही सलूक होगा। इसलिए ऐसी हरकत की मैं जितनी भी हो सके भर्त्सना करता हूँ और दिल्ली की जनता को ये देखना चाहिए कि हमने कैसे लोगों को चुना है और कैसे लोगों को हमने वोट देकर सत्ता सौंप दी है, जो इस तरह से खुलेआम कानून का उल्लंघन कर रहे हैं, कानून का नंगा नाच कर रहे हैं और ये ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं है, ये दिखाई दे रहा है।
सर, इसी के साथ अगर हम बात करें आम आदमी पार्टी के कुछ नेताओं की, यानी कि sanjay singh और स्वाति मालीवाल, वो लोग ट्वीट पे ट्वीट कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि BJP के चैनल की एक पत्रकार जो कि पंजाब में जाकर दलित के साथ जो है गाली गलौज कर रही थी, इसीलिए उसे गिरफ्तार किया गया है और न्याय सबके लिए बराबर है। और वहीं दूसरी तरफ जनता ये भी सवाल उठा रही है कि न्याय कहाँ से बराबर हो गया जब वहाँ जाके गिरफ्तारी ही महिला पुरुष, महिला अधिकारी यानी कि पुरुष पुलिस आकर इस तरीके से गिरफ्तारी कर रही है और एक महिला को शाम सात बजे के बाद इस तरीके से गिरफ्तार करके रखना।
देखिए देखिए स्वाति महिवाल महिवाल शायद भूल गई कि उनको वो दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष होते हुए उन्होंने बहुत सारे ऐसे विषय उठाए हैं, जब भी पुलिस ने किसी को अरेस्ट ऐसे किया है या किसी स्त्री की प्रताड़ना की गई है तो वैसे वो सबसे पहले वाहवाही लूटने में आगे आ जाती है। यहाँ एक पत्रकार को गिरफ्तार, महिला पत्रकार को गिरफ्तार किया गया है, पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया है। Male police constable police force थी, उनके साथ कोई भी फीमेल पुलिस फोर्स नहीं थी और शाम को उनकी गिरफ्तारी की गई है। तो ये स्वाति मल, मालीवाल जी शायद भूल गई हैं कि उनका भी एक संवैधानिक दायित्व है कि दिल्ली की पत्रकार को गिरफ्तार किया गया है और गलत तरीके से किया गया है, तो वो कुछ तो साफ बोले, कुछ तो बोले। पार्टी की वो ऐसी फॉलोअर हो गई, पार्टी ने जो उनको डिक्टेट किया है तो वो अपने मिसयूज़ करते हुए अपनी पावर्स का ऐसे फेक ट्वीट कर रही हैं, इसका कोई मतलब नहीं निकलता है और उनको देखना पड़ेगा कि ये किस तरह से हुआ है। जहाँ तक सवाल है कि वो कह रही हैं कि ये BJP का चैनल है, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये टाइम्स नाउ की owner company Times of India है, जो कि बेनेट कोलमैन कंपनी के मालिक हैं, जो कि ब्रिटिश टाइम से यहाँ चल रही है। BJP ने इसको कभी नहीं खरीदा। अपने फैक्ट्स को ठीक कर लीजिए, अपनी जानकारी बढ़ा लीजिए। अगर आप ऐसे ही बातें कर रही हैं बिना सिर पैर के, तो आपको अध्यक्ष रहने का महिला आयोग का अध्यक्ष रहने का कोई अधिकार नहीं है। किसी पढ़े लिखे आदमी को यहाँ आने दीजिए जो कम से कम एक रैशनल बात तो करे। आप अपने पार्टी के स्वार्थ पूर्ति के लिए इतनी अंधी हो गई है कि आपको दिखाई नहीं दे रहा कि एक ऐसे चैनल से, एक बहुत ही प्रतिष्ठित चैनल से जो पिछले सौ डेढ़ सौ साल से यहाँ चल रहा है, जो अखबार, जो मीडिया हाउस यहाँ पर चला रहा है अखबार, उसके एक सीनियर जर्नलिस्ट को जिसने आपकी पोल खोल की है आपके तथाकथित मुख्यमंत्री की, उनको इस तरह से इतने ही गैर कानूनी तरीके से गिरफ्तार किया गया है, तो उसकी भर्त्सना करने के बजाय, उसको गलत कहने की बजाय आप ऐसी घटिया हरकत कर रही हैं, तो आपके ऊपर लानत है। ऐसा आपको करना नहीं चाहिए। कम से कम आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि जो आपको मैंडेट दिया गया है as a chairman of the Delhi women commission, आप उसका कम से कम एक निर्वहन कीजिए। इस तरह की गलत हरकत मत कीजिए, नहीं तो जनता का ऐसी संस्थाओं से विश्वास उठ जाएगा और लोग आपको भी एक प्योर राजनीतिक ही कहने लगेंगे कि आप राजनीतिक रूप से इस प्लेटफॉर्म का यूज़ कर रहे हैं।
सर, इसी के साथ SC ST act जो लगा एक्ट जो लगाया गया है Bhavana Kishore के ऊपर, इसको लेकर भी आज सवाल ये उठ रहा है कि जो पत्रकार दिल्ली से पंजाब पहुंची है मोहल्ला क्लिनिक की कवरेज करने के लिए, वहां पर यह आरोप लगाया जा रहा है कि एक महिला पर, एक जो दलित है उसे गाली दी गई है, वो भी रोड पे। अगर दिल्ली से गई पत्रकार को उसे क्या पता कि किसी का नाम क्या है, जाति क्या है, तो फिर टिप्पणी कैसे की गई?
हाँ, ये ये बिल्कुल फैब्रिकेटेड लग रहा है, बिल्कुल बनावटी लग रहा है। पंजाब की एक एक्स डीजीपी ने भी यही बात कहा है कि किसी बाहरी आदमी को क्या पता कि कौन किस जाति का है, क्या किसी ने अपनी जाति लिख के लगाया हुआ है, क्या बल्ब लगा के चल रहा है, इस तरह के शब्द उन्होंने प्रयोग किए हैं। लेकिन ये बहुत ही दिखाई दे रहा है कि ये फैब्रिकेटेड मैटर है और punjab police अपनी सीमाएं, कानून की सीमाएं लांघ कर ऐसी हरकत कर रही है। ये ऐसा नहीं होना चाहिए, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।